हेलो दोस्तों, मैं राहुल, jharkhandtalk में आपका स्वागत है। आज इस विडिओ में हम कंटिन्यू करेंगे झारखंड का आधुनिक इतिहास। ये झारखंड के आधुनिक इतिहास का लेक्चर का दूसरा विडिओ है। अगर आपने पहला विडिओ नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जरूर देखिए, आपको कहानी समझने में आसानी होगी। तो इस लेक्चर सीरीज में हम बात कर रहे थे झारखंड में अंग्रेजों के घुसने के बारे में और यह कि कैसे उन्होंने इस क्षेत्र को अपने नियंत्रण में किया। तो पिछले विडिओ यानी Lecture 1 में मैंने आपको बताया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी या अंग्रेज क्यों और कैसे झारखंड में आ रहे थे और उस समय झारखंड की क्या स्थिति थी। और हमने यह भी डिस्कस किया था कि सिंहभूम का जो धालभूम और पोड़ाहाट का इलाका है, कैसे अंग्रेजों ने उसको अपने अधीन कर लिया। इस विडिओ में हम हो वंश और सरायकेला खरसावाँ के बारे में बात करेंगे। तो सिंहभूम में उस समय, उस समय मतलब 1767 में जब अंग्रेजों का घुसना शुरू हो रहा था, तो उस समय सिंहभूम में तीन बड़े राज्य थे। कौन-कौन से? ढाल राजाओं का धालभूम, पोड़ाहाट का सिंह वंश और हो लोगों का कोल्हान, और दो देसी रियासतें थी, सरायकेला व खरसावाँ। तो पिछले लेक्चर में हमने धालभूम और पोड़ाहाट के बारे में देख लिया था। इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा सरायकेला खरसावाँ और कोल्हान के बारे में। ये जो सरायकेला खरसावाँ यहाँ आप देख रहे हैं, सरायकेला राज ये, और ये कोल्हान का इलाका जो रह गया था, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको बताता हूँ सरायकेला और खरसावाँ के बारे में। तो सरायकेला और खरसावाँ दो देसी रियासतें थी जिन पर अंग्रेजों का कभी सीधा नियंत्रण नहीं हो पाया था। मतलब कि अंग्रेजों ने कभी इसको अपने डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं लिया था, शायद इनको जरूरत भी नहीं पड़ी थी। तो सरायकेला की स्थापना विक्रम सिंह ने की थी। तो विक्रम सिंह पोड़ाहाट के राजा अर्जुन सिंह का छोटा बेटा था। शुरुआत में जब यह बना तब इस रियासत में केवल 10 गांव थे और 1770 में सरायकेला के राजा अभिराम सिंह का संपर्क अंग्रेजों से हुआ था। और जब 1803 में एंग्लो मराठा युद्ध हो रहा था तब अंग्रेजों ने सरायकेला के राजा अभिराम सिंह से कहा था कि यदि वह मराठों के विरुद्ध सहायता करेगा तो उससे कर नहीं लिया जाएगा। और इसके अलावा 1820 में तमाड़ विद्रोह के नेता रुदन मुंडा को पकड़ने में भी सरायकेला के राजा ने अंग्रेजों की मदद की थी। या ऐसा भी कहा जाता है कि सरायकेला राजा की वजह से ही रुदन मुंडा पकड़ा गया। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सरायकेला राजा ने अंग्रेजों का साथ दिया, जिसके बदले अंग्रेजों ने पोड़ाहाट का एक हिस्सा सरायकेला के नाम कर दिया था। तो इस तरह आप देख रहे हैं सरायकेला तो अंग्रेजों की ही साइड है, तो कंट्रोल में लेने की जरूरत भी नहीं थी। तो अब बात करते हैं खरसावाँ की। तो खरसावाँ की स्थापना विक्रम सिंह के दूसरे बेटे ने की थी, विक्रम सिंह जो सरायकेला का संस्थापक था। और इस खरसावाँ के बारे में जानने को ज़्यादा कुछ नहीं है। तो अठारह सौ निन्यानवे, एटीन नाइन्टी नाइन में दोनों रियासतों को ब्रिटिश सरकार से सनद मिली। सनद मिलने का मतलब कि मान्यता या पहचान, इसको आप रिकॉग्निशन की तरह समझ सकते हैं। जैसे देश की, अ, जैसे अभी देश की सरकारें किसी, अ, दूसरे देश को रिकॉग्नाइज करती है, ठीक उसी तरह। तो इस तरह इन दो देसी रियासतों पर अंग्रेजों का सीधा नियंत्रण नहीं था, तो कहा जा सकता है कि दोनों स्वतंत्र थे। अब हम बात करते हैं कोल्हान के बारे में। कोल्हान हो वंश या जो हो जनजाति के लोग था उनका निवास स्थान था। तो हो लोग इसे हो दिसुम कहते थे। हो दिसुम का मतलब हो लोगों का देश, दिसुम का मतलब हो में देश होता है। तो हो लोग इस इलाके को अपना एक अलग देश मानते थे। और अंग्रेजों के समय में इस इलाके को कोल्हान कहा जाने लगा। कोल्हान यानी कोल स्थान, क्योंकि कोल विद्रोह जब हुआ था तो उस समय हो लोगों ने उस कोल विद्रोह में हिस्सा लिया था और हो लोग काफ़ी ज़्यादा लड़ाकू टाइप के थे, तो अंग्रेज इन लोगों को लड़ाका कोल बोलने लगे और इनके रहने के स्थान को कोल्हान कहने लगे। तो कोल्हान जो है उस पर कभी भी मुगलों या मराठों का पूरा अधिकार नहीं था, मतलब कि कोल्हान का क्षेत्र कभी भी मुगलों या मराठों के कंट्रोल में नहीं रहा। केवल पोड़ाहाट के जो सिंह राजा थे उनका इन लोगों पर प्रभाव था। पिछला लेक्चर याद है आपको, जिसमें मैंने बताया था कि जो पोड़ाहाट का राजा है घनश्याम सिंह, वह हो लोगों को अपनी प्रजा मानता था और अंग्रेजों की मदद से इन पर शासन करना चाहता था। लेकिन पोड़ाहाट के राजाओं का इन पर केवल प्रभाव था, हो लोगों को कंट्रोल कर पाना इनके भी बस की बात नहीं थी। तो हो लोग पोड़ाहाट के राजा को कोई कर वर नहीं दिया करते थे, बल्कि कभी कभी केवल भेंट या उपहार टाइप कुछ दे दिया करते थे। तो इस तरह काफी लंबे समय तक इन पर कोई बाहरी नियंत्रण नहीं था, जिस कारण ये स्वतंत्रता प्रेमी और लड़ाकू स्वभाव के हो गए थे। तो इसीलिए अंग्रेज या जो ईस्ट इंडिया कंपनी के समय में इन लोगों को लड़ाका कोल कहा जाता था। तो पोड़ाहाट राजा जब अंग्रेजों की मदद से इन लोगों पर शासन करना चाहता था, तब अंग्रेजों ने लेफ्टिनेंट राडेल को हो लोगों के बारे में जानकारी जुटाने के लिए कोल्हान भेजा, लेकिन राडेल कोल्हान में घुसने की हिम्मत ही नहीं जुटा पाया। इसके बाद 1820 में मेजर रबसेज सेना लेकर आता है और मेजर रबसेज की सेना और हो लोगों के बीच में चाईबासा के रोरो नदी के किनारे लड़ाई होती है। रोरो नदी चाईबासा के लोगों ने देखा होगा। तो उस लड़ाई में अंग्रेज जीत जाते हैं, क्योंकि हो लोग लाठी डंडे और तीर धनुष लेकर लड़ रहे थे और अंग्रेजों के पास तो बंदूकें और गोला बारूद थे। इस लड़ाई के बावजूद केवल कुछ लोग ही पोड़ाहाट राजा को कर देने के लिए तैयार हुए, बाकी अब भी पोड़ाहाट राजा के अधीन रहने को तैयार नहीं थे। तो 1821 में कर्नल रिचर्ड को सेना के साथ भेजते हैं और इस बार की सेना पिछली सेना से काफी बड़ी थी, लेकिन फिर भी हो लोगों ने इसका एक महीने तक सामना किया। ये जो 1820-21 में हो लोग अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे, इसे ही हो विद्रोह कहा जाता है। 1820-21 का हो विद्रोह। मैं अलग से एक जनजातीय विद्रोह वाला सीरीज लेकर आऊंगा और उसमें सभी विद्रोहों के बारे में आपको डिटेल्स बताऊंगा। तो अभी आपको केवल विद्रोह की कहानी और कब हुआ था बस इतना ही याद रखना है। तो दो सालों तक विद्रोह करने और 1821 में एक महीने तक अंग्रेजों की सेना से लड़ने के बाद वो लोगों को लगा कि लड़ाई करके फायदा है नहीं, तो वे लोग संधि करने और संधि की शर्तें मानने को तैयार हो गए थे। तो जो अंग्रेजों द्वारा संधि की शर्तें रखी गई थी वो थी कि हो लोग कंपनी की और पोड़ाहाट राजा की अधीनता स्वीकार करेंगे और उसके प्रति वफादार रहेंगे और आगे से कोई विद्रोह नहीं करेंगे। और दूसरी शर्त थी कि हो लोग पहले पाँच साल तक तो आठ आना, आठ आना मतलब पचास पैसे, और पाँच साल के बाद एक रुपया प्रति हल सालाना कर देंगे। और कोल्हान के रास्तों को खुला और सुरक्षित रखना होगा, मतलब कि कोई राजा या अंग्रेजों की सेना वगैरह यदि इस इलाके से गुजरे तो उनके साथ लूटपाट या मारकाट नहीं होनी चाहिए। और अब दूसरे जातियों के लोगों यानी जो हो जनजाति थी उनको छोड़कर दूसरे जाति के लोगों को भी इस इलाके में रहने और बसने देना होगा। और इसके अलावा यह भी कहा गया कि अब हो लोगों को अपने बच्चों को हिंदी और उड़िया भाषा सिखाना होगा। और साथ ही शर्त में यह भी कहा गया कि अब यदि हो लोगों पर कोई अत्याचार करता है तो हो लोगों को हथियार नहीं उठाना है, बल्कि सरकार से फरियाद करना है। मतलब कि हो लोग अब पहले की तरह डायरेक्ट एक्शन नहीं ले सकते, पहले उन लोगों को सरकार को कंप्लेन करना होगा और तब सरकार उस मामले को देखेगी और सुलझाएगी या संभालेगी, जो भी करेगी सरकार करेगी, हो लोग खुद नहीं लड़ेंगे। तो हो लोग पहले तो मान गए, लेकिन फिर भी पहले की तरह ही हो लोग पोड़हाट राजा के अधीन रहने को बिल्कुल तैयार नहीं थे। और इसके लगभग 10 साल बाद ही जब 1831 और 32 में कोल विद्रोह शुरू हुआ, हो जनजाति के लोग फिर अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ने के लिए कोल विद्रोह में शामिल हो गए। और कोल विद्रोह में सबसे ज़्यादा सुसंगठित या अच्छे तरीके से जो लड़ाई लड़े थे वो हो जनजाति के ही लोग थे, तभी तो कंपनी इन्हें लड़ाका कोल कहती थी। तो इस विद्रोह के कारण कंपनी को एक बार फिर हो लोगों पर सैनिक कार्रवाई करना पड़ा। तो 1836 में एक बार फिर कर्नल रिचर्ड को भेजा गया। ये वही कर्नल रिचर्ड है जो 1821 में एक बड़ी सेना लेकर आया था और हो लोगों के साथ एक महीने तक लड़ाई चली थी। तो इस बार सेना थॉमस विल्किंसन के कहने पर भेजी गई थी। थॉमस विल्किंसन 1834 में एक एजेंसी बनाई गई थी, दक्षिण पश्चिम सीमांत agency, south west frontier agency, उसका एक एजेंट था। ये एजेंसी क्या थी और क्यों बनी, इसके बारे में हम अगले लेक्चर्स में बात करेंगे। तो इसी थॉमस विल्किंसन के कहने पर 1836 में कर्नल रिचर्ड को सेना के साथ भेजा गया और इस बार हो लोगों ने अंग्रेजों का चार महीने तक सामना किया था। चार महीने सामना करने के बाद फरवरी 1837 में हो लोगों ने सरेंडर किया, लेकिन अब भी ये पोड़हाट राजा के अधीन रहने या उसको कर देने को तैयार नहीं थे। तो अंग्रेजों ने कहा कि ठीक है, राजा को कर देने की कोई जरूरत नहीं, तुम सीधे हमें ही कर दे देना। तो इस तरह हो लोग सीधे कंपनी को कर देने लगे। लेकिन तब तक अंग्रेजों को समझ आ गया था कि अगर इनको शांत रखना है तो इनको उनके अनुसार जीने या रहने देना होगा, उनके रीति रिवाजों और शासन व्यवस्था में छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये लोग फिर से विद्रोह कर सकते हैं। तो इसलिए इनके लिए थॉमस विल्किंसन के सुझाव पर 1837 में पोड़ाहाट, सरायकेला और खरसवां से 23 पीर, पीर क्या है, 7 से 12 गांव का एक ग्रुप को एक पीर बोला जाता था। तो ऐसे ही 23 पीर मिलाकर और उसी में मयूरभंज जो उड़ीसा में है वहां से 4 पीर को मिलाकर एक प्रशासनिक इकाई बनाया गया, मतलब कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाई और उसका नाम रख दिया कोल्हान। और इसका हेडक्वार्टर चाईबासा को बनाया गया और एक अंग्रेज अधिकारी के अंडर में रख दिया गया। और उस अंग्रेज अधिकारी को कहा गया कि यहाँ के लोगों पर तुम नियंत्रण करोगे और उनसे करवर वसूलने का काम अब तुम करोगे। तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाई गई थी जहाँ पर हो लोगों को उनके अनुसार रहने या उनकी शासन व्यवस्था को बनाए रखने का अधिकार दिया गया था, इसी को विल्किंसन रूल कहा गया, 1837 का विल्किंसन रूल। और विल्किंसन रूल के लागू होते ही पूरा सिंहभूम तो अंग्रेजों के अधिकार हो ही गया था। ये जो सिंहभूम है ये तो अंग्रेजों के अधीन आ ही गया था और इस समय तक पूरा झारखंड भी अंग्रेजों के नियंत्रण में आ गया था। 1767 से 1837 तक में पूरा झारखंड भी अंग्रेजों के अंडर में आ गया था। लेकिन अभी तक हमने केवल सिंहभूम के बारे में देखा है कि सिंहभूम कैसे पूरा अंग्रेजों के अधीन आ गया। अगले लेक्चर में हम पलामू के बारे में जानेंगे। पलामू ये वाला इलाका है, तो यहाँ कौन से राजा थे और अंग्रेजों ने कैसे इसे अपने अधीन किया, इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। तो मिलते हैं अगले विडिओ में। विडिओ अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और विडिओ को दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। और आप मेरे साथ ट्विटर में जुड़ सकते हैं या मुझे इस मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, जोहार।